याकूब अध्याए एक काम करने दो कि तुम पूरे और सिध हो जाओ और तुम में किसी बात की घटी न रहे पर यदि तुम में से किसी को बुधी की घटी हो तो परमेश्वर से मांगो जो बिना उलाना दिये सब को उदारता से देता है और उसको दी जाएगी पर विश्वास से मांगे और कुछ संदेह न करी क्योंकि संदेह करने वाला समद्र की लहर के समान है जो हवा से बहती और उचलती है ऐसा मनुष्य यह न समझे कि मुझे प्रबू से कुछ मिलेगा वैव्यक्ति दुचिता है और अपनी सारी बातों में चंचल है दीन भाई अपने उचे पत पर घमंड करे और धन्वान अपनी नीची दशा पर क्योंकि वैगा घास के फूल की तरह मिट जाएगा क्योंकि सूर्य उदे होते ही कड़ी धूप पड़ती है और घास को सुखा देती है और उसका फूल जड़ जाता है और उसकी शोभा मिटती जाती है उसी प्रकार धन्वान भी अपने कार्यों के मध्य में ही लोप हो जाएंगे धन्य है वे मनुष्य जो परिक्षा में स्तिर रहता है क्योंकि वैखरा निकल कर जीवन कावं मुकुट पाएगा जिसकी प्रतिग्या प्रभु ने अपने प्रेम करने वालों को दी है जब किसी की परिक्षा हो तो वे यह न कहे कि मेरी परिक्षा परमेश्वर की ओर से होती है क्योंकि ना तो बुरी बातों से परमेश्वर की परिक्षा हो सकती है और ना वे किसी की परिक्षा आप करता है परन्तु प्रत्येक व्यक्ति अपनी ही अभिलाशा में खिच कर और फर्स कर परिक्षा में पढ़ता है फिर अभिलाशा गर्बवती होकर पाप को जनती है और पाप बढ़ जाता है तो मृत्यों को उत्पन करता है हे मेरे प्रीभायों, धोका न खाओ क्योंकि हर एक अच्छा वर्दान और हर एक उत्तमदान उपर ही से है और जोत्यों के पिता की ओर से मिलता है जिसमें ना तो कोई परिवर्तन हो सकता है और ना अदल बदल के कारण उस पर छाया पड़ती है उसने अपनी ही इच्छा से हमें सत्य के वचन के द्वारा उत्पन किया ताकि हम उसकी सृष्ठी किये हुए प्राणियों के बीच पहले फल के समान हो हे मेरे प्रीभायों, यह बात तुम जान लो हर एक मनश्र सुनने के लिए ततपर और बोलने में धीर और ख्रोध में धीमा हो क्योंकि मनश्र का ख्रोध परमेश्वर के धर्मिक्ता का निर्वार नहीं कर सकता है इस दिए सारी मलिंता और बैर्भाव की बढ़ती को दूर करके उस वचन को नम्रिता से ग्रहन कर लो, जो हृदे में बोया गया, और जो तुम्हारे प्राणों का उधार कर सकता है, परंतु वचन पर चलने वाले बनो, और केवल सुनने वाले ही नहीं, जो अपने आप को धोका देते हैं, क्योंकि जो कोई वचन का सुनने वाला हो, और उस पर चलने वाला न हो, तो वह उस मनुष्य के समान है, जो अपना स्वाभाविक मू दरपण में देखता है, इसलिए कि वह अपने आपको देख कर चला जाता और तुरंत भूल जाता है, कि वह कैसा था, पर जो व्यक्ति स्वतिंत्रता की सिद्व्यवस्ता पर ध्यान करता रहता है, वह अपने काम में इसलिए आशिश पाएगा कि सुनकर भूलता नहीं, पर वैसा ही काम करता है, यदि कोई अपने आपको भक्त समझे और अपनी जीब पर लगाम न दे, पर अपने हृदय को धोका दे, तो उसकी भक्ति व्यर्थ है, हमारे परमेश्वर और पिता से निश्कलंग रखे, याकूब अध्याय दो, हे मेरे भाईयों, हमारे महिमायुक्त प्रभु येश्व मसी का विश्वास, तुम्मे पक्षपात के साथ न हो, क्योंकि यदि एक पुरुष सोने के छले और सुन्दर वस्त्र पहने हुए तुम्हारी सभा में आए, और एक कंगाल से कहो, तु वहां खड़ा रहे, या मेरे पाउं के पास बैठ, तो क्या तुमने आपस में भेदभाव न किया, और कुविचार से न्याई करने वाले न ठहरे, हे मेरे प्रिय भाईयों सुनो, क्या परमेश्व ने इस जगत के कंगालों को नहीं चुना, कि वह विश अनी लोग तुम पर अत्याचार नहीं करते, और क्या वे ही तुम्हें कचेरियों में घसीट-घसीट कर नहीं ले जाते, क्या वे उस उत्तम नाम की निंदा नहीं करते, जिसके तुम कहलाये जाते हो, तो भी, यदि तुम पवित्र शास्त्र के इस वचन के अनुसार, तू अपने पडूसी से अपने समान प्रेम रख, सचमुच उस राज व्यवस्ता को पूरी करते हो, तो अच्छा करते हो, पर यदि तुम पक्षपात करते हो, तो पाप करते हो, और व्यवस्ता तुम्हें अपरादी ठहराती है, क्योंकि जो कोई सारी व्यवस्ता का पालन करता है, परंथु एक ही बात में चूट जाए, तो वह सब बातों में दोशी थेरा, इसलिए कि जिसने या कहा, तु वेविचार न करना, उसीने या भी कहा, तु हत्या न करना, इसलिए यदि तुने वेविचार तो नहीं किया पर हत्या की तो भी तु व्यवस्ता का उलंगन करने वाला ठेरा तुम उन लोगों के समान वचन बोलो और काम भी करो जिनका न्याय स्वतंतिता की व्यवस्ता के अनुसार होगा क्योंकि जिसने दया नहीं की उसका न्याय बिना दया के होगा दया न्याय पर जैवन्त होती है हे मेरे भाईयों यदि कोई कहे कि मुझे विश्वास है पर वह कर्म न करता हो तो उससे क्या लाब क्या ऐसा विश्वास कभी उसका उधार कर सकता है यदि कोई भाई या बहन नंगे उगाडे हो और उन्हें प्रती दिन भोजन की घटी हो और तुमेंसे कोई उनसे कहे शांती से जाओ तुम गरम रहो और त्रिप्त रहो पर जो वस्तुए दे के लिए आवशक है वह उन्हें न दे तो क्या लाब वैसे ही विश्वास भी यदि कर्म सहित ना हो तो अपने स्वभाव में मरा हुआ है वरन कोई कह सकता है तुझे विश्वास है और मैं कर्म करता हूँ तु अपना विश्वास मुझे कर्म बिना दिखा और मैं अपना विश्वास अपने कर्मों के द्वारा तुझे दिखाऊंगा तुझे विश्वास है कि एक ही परमेश्वर है तो अच्छा करता है दुश्टात्मा भी विश्वास रखते और थरतराते हैं पर हे निकम्मे मनुष्य क्या तो ये भी नहीं जानता कि करम बिना विश्वास व्यर्थ है जब हमारे पिता अबरहाम ने अपने पुत्र इसहाग को वेदी पर चड़ाया तो क्या वा कर्मों से धार्मिक न ठहरा था तुने देख लिया कि विश्वास ने उसके कामों के साथ मिलकर प्रभाव डाला है और कर्मों से विश्वास सिध हुआ और पवित्र शास्त्र का या वचन पूरा हुआ अबरहाम ने परमेश्वर पर विश्वास किया और या उसके लिए धार्मिकता गिनी गई और वैं परम जोतों को अपने घर में उतारा और दूसरे मार्ग से विदा किया, तो क्या कर्मों से धार्मिक न ठहरी? जैसे देह आत्मा बिना मरी हुई है, वैसा ही विश्वास भी कर्म बिना मरा हुआ है. याकूब अध्याय तीन हे मेरे भाईयों, तुम में से बहुत उप्तेशक न बने, क्योंकि तुम जानते हो कि हम उप्तेशकों का और भी सक्ती से न्याय किया जाएगा, इसलिए कि हम सब बहुत बार चूग जाते हैं, जो कोई वचन में नहीं चूगता, वही तो सिद मनुष्य है, और सारी देह पर लगाम लगा सकता है, जब हम अपने वश में करने के लिए घोडों के मूँ में लगाम लगाते हैं, तो हम उनकी सारी दे को भी फेर सकते हैं, देखो, जहाज भी यदिपी ऐसे बड़े होते हैं, और प्रचन्ड वायू से चलाये जाते हैं, तो भी एक छोटी सी पतवार के द्वारा मांजी की इच्छा की अनुसार गुमाये जाते हैं, वैसे ही जीब भी एक छोटा सा अंग है और बड़ी बड़ी डींगे मारती हैं, देखो कैसे थोड़ी सी आग से कितने बड़े वन में आग लग जाती है, जीब भी एक आग है, जीब हमारे अंगों में अधर् से जलती रहती है, क्योंकि हर प्रकार के वनपशु, पक्षी और रेंगने वाले जन्तु और जलचर तो मनुष्य जाती के वश में हो सकते हैं और हो भी गए हैं, पर जीब को मनुष्यों में से कोई वश में नहीं कर सकता, वै एक ऐसी बला है, जो कभी रुकती ही नहीं, व प्राणनाशक विष्ट से भरी हुई है। इसी से हम प्रभू और पिता की स्तुधी करते हैं और इसी से मनुश्यों को जो परमेश्वर के स्वरूप में उत्पन हुए हैं श्राब देते हैं। एक ही मुँझ से स्तुधी और श्राब दोनों निकलते हैं। हे मेरे भाईयों ऐसा नहीं होना चाहिए। क्या सोते के एक ही मुझ से मीठा और खारा जल दोनों निकलते हैं। हे मेरे भाईयों, क्या अंजीर के पेड में जैतुन या दाग की लता में अंजीर लग सकते हैं? वैसे ही खारे सोते से मीठा पाडी नहीं निकल सकता. तुम में ज्यानवान और समझदार कौन है? जो ऐसा हो, वै अपने कामों को अच्छे चालचलन से उस नम्रिता सहित प्रगट करें जो ज्यान से उत्पन होती है. पर यदि तुम अपने अपने मन में कड़वी इर्शा और स्वार्थ रखते हो, तो डींग न मारना और नहीं स विरोध होता है, वहां बखेडा और हर प्रकार का दुशकर्म भी होता है. पर जो ग्यान उपर से आता है, वै पहले तो पवित्र होता है, फिर मिलंसार, कोमल और मृदुभाव और दया और अच्छे फलों से लदा हुआ और पक्षिपात और कपट रहित होता है. और लडाईया और जगड़े कहां से आते हैं? क्या उन सुख विलासों से नहीं, जो तुम्हारे अंगों में लड़ते भिड़ते हैं? तुम लालसा रखते हो, और तुम्हें मिलता नहीं, तुम हत्या और ढ़ा करते हो, और कुछ प्राप्थ नहीं कर सकते. तुम जगड़ते और लड़ते हो, तुम्हें इसलिए नहीं मिलता कि मांगते नहीं. तुम मांगते हो और पाते नहीं, इसलिए कि बुरी इच्छा से मांगते हो, ताकि अपने भोग विलास में उड़ा दो. हे व्यबिचार्णियों, क्या तुम नहीं जानती कि संसार से मित्रता करनी परमेश्वर से बैर करना है? इसलिए जो कोई संसार का मित्र होना चाहता है, वह अपने आप को परमेश्वर का बैरी बनाता है. क्या तुम यह समझते हो कि पवित्र शास्र व्यर्थ कहता है, जिस पवित्रात्मा को उसने हमारे भीतर बसाया है, क्या वह ऐसी लालसा करता है, जिसका प्रतिफल ढा हो? वह तो और भी अनुग्रह देता है, इस कारण यह लिखा है, परमेश्वर अभिमानियों का विरोध करता है, पर नम्रों पर अनुग्रह करता है, इसलिए परमेश्वर के अधीन हो जाओ और शैतान का सामना करो, तो वे तुम्हारे पास से भाग निकलेगा, परमेश्वर के निकट आओ, तो वे भी तुम्हारे निकट आएगा, हे पापियों, अपने हाथ शुद करो, और हे दुचिते लोगों, अपने हृदय को पवित्र करो, दुखी हो और शोक और तुम्हारा आनंद उदासी में बदल जाए। प्रभु के सामने नम्र बनो तो वह तुम्हें शिरोमनी बनाएगा। हे भाईयों एक दूसरे की निंदा न करू। जो अपने भाई की निंदा करता है या भाई पर दोश लगाता है। वह व्यवस्ता की निंदा करता है और व्यवस्ता पर दोश लगाता है। तो तु व्यवस्ता पर चलने वाला नहीं पर उस पर न्यायदीश ठेरा। व्यवस्ता देने वाला और न्यायदीश तो एक ही है जिसे बचाने और नाश करने की सामर्थ है पर तु कौन है जो अपने पडोसी पर दोश लगाता है तुम जो यह कहते हो आज यह कल हम किसी और नगर में जाकर वहाँ एक वर्ष बिताएंगे और व्यापार करके लाब खाई देती है फिर लोप हो जाती है इसके विपरीत तुम्हें यह कहना चाहिए यदि प्रभु चाहे तो हम जीवित रहेंगे और यह यह वह काम भी करेंगे पर अब तुम अपनी डिंग मारने पर घमंड करते हो ऐसा सब घमंड बुरा होता है इसलिए जो कोई भलाई करन जानता है और नहीं करता उसके लिए यह पाप है याकूब अध्याए पांच हे धनवानो सुन तो लो तुम अपने आने वाले ख्लेशों पर चिला चिला कर रो तुम्हारा धन बिगड गया और तुम्हारे वस्तरों को केड़े खा गये तुम्हारे सोने चांदी में काई ल तुमने अंतिम युग में धन बटो रहा है देखो जिन मजदूरों ने तुम्हारे खेत काटे उनकी मजदूरी जो तुमने उन्हें नहीं दी चिला रही है और लवने वालों की दोहाई सेनाओं के प्रभु के कानों तक पहुँच गई है तुम प्रिथ्वी पर भोग वि तुम्हारा सामना नहीं करता इसलिए हे भाईयों प्रभु के आगमन तक धीरज धरो जैसे किसान प्रिथ्वी के बहमूल्य फल की आशा रखता हुआ प्रथम और अंतिम वर्षा होने तक धीरज धरता है तुम भी धीरज धरो और अपने हृदय को द्रड करो क्योंकि प्र हे भाईयों जिन भवशिद वक्ताओं ने प्रभु के नाम से बाते की उन्हें दुख उठाने और धीरज धरने का एक आदर समझों देखो हम धीरज धरने वालों को धन्य कहते हैं तुमने अयूप के धीरज के विशय में तो सुना ही है और प्रभु की ओर से जो उसका प् है कि शपत न खाना न स्वर्ग की न प्रिथ्वी की न किसी और वस्तू की पर तुम्हारी बातचीत हां की हां और नहीं की नहीं हो कि तुम दंड के योगिन ठेरों यदि तुम में कोई दुखी हो तो वे प्रातना करें यदि आनन्दित हो तो वे सुदी के भजन गाए दुखी बच जाएगा और प्रभू उसको उठा कर खड़ा करेगा यदि उसने पाप भी किये हो तो परमेश और उसको शमा करेगा इसलिए तुम आपस में एक दूसरे के सामने अपने अपने पापों को मान लो और एक दूसरे के लिए प्रातना करो जिससे चंगे हो जाओ धर्मी जन की प्रातना के प्रभाव से बहुत कुछ हो सकता है एलिया भी तो हमारे समान दुखसुख भोगी मनुश्य था और उसने गिरगरा कर प्रातना की कि बारिश न बरसे और साड़े तीन वर्ष तक भूमी पर बारिश नहीं बरसा फिर उसने प्रातना की तो आकाश से वर्षा हुई और भूमी फलवंथ हुई हे मेरे भाईयों यदि तुम्हें कोई सत्त के मार्ग से भटक जाए और कोई उसको फेर लाए तो वह ये जान ले कि जो कोई किसी भटके हुए पापी को फेर लाएगा वह एक प्रान को मृत्यू से बचाएगा और अनेक पापो पर परदा डालेगा झालेगा झालेगा